Hello guys, welcome to my channel PK Commerce study. आज मैं आई हूँ एक नए सब्जेक्ट के साथ। सब्जेक्ट का नाम है वित्तीय प्रबंध। वित्तीय प्रबंध का पहला क्वेश्चन है, वित्तीय प्रबंध का अर्थ, परिभाषाएँ तथा वित्तीय प्रबंध के कार्य। तो देखते हैं सबसे पहले वित्तीय प्रबंध का अर्थ क्या होता है। जैसा कि गत पृष्ठों में बताया गया है, वित्त का अध्ययन वर्णनात्मक न रहकर विश्लेषणात्मक हो गया है और परंपरागत विचारधारा के अंतर्गत जिसे निगम वित्त या व्यावसायिक वित्त मानकर अध्ययन करते थे, आधुनिक विचारधारा के अंतर्गत उसे वित्तीय प्रबंध मानकर अध्ययन करते हैं। इस रूप में वित्तीय प्रबंध को सामान्य प्रबंध का ही एक अभिन्न अंग मानते हैं। वस्तुतः यह सामान्य प्रबंध के कार्यात्मक क्षेत्र का स्वरूप है। उत्पादन प्रबंध, विपणन प्रबंध, सेवावर्गीय प्रबंध की भांति ही वित्तीय प्रबंध भी कार्यात्मक प्रबंध की श्रेणी में आता है। सामान्य वित्तीय प्रबंध का अर्थ वित्तीय नियोजन, वित्त प्राप्ति, संपत्ति प्रबंध तथा विभिन्न वित्तीय स्रोतों में संतुलन स्थापित करना है। अब हम लोग देखेंगे वित्तीय प्रबंध की परिभाषा। हावर्ड एवं अप्टन के शब्दों में वित्तीय प्रबंध से आशय वित्त क्रियाओं पर नियोजन व नियंत्रण की क्रिया को लागू करने से होता है। दूसरा, वेस्टन तथा विग्रम के अनुसार वित्तीय प्रबंध वित्तीय निर्णय लेने का वह क्षेत्र है जो व्यक्तिगत उद्देश्यों उपक्रम के लक्ष्यों में एकरूपता स्थापित करता है। दूसरा, जे एफ ब्राडले के अनुसार वित्तीय प्रबंध व्यवसाय प्रबंध का वह क्षेत्र है जिसका संबंध पूंजी के न्यायपूर्ण प्रयोग एवं पूंजी के साधनों के सतर्कतापूर्ण चयन से है, ताकि खर्च करने वाली इकाई को इसके उद्देश्य की पूर्ति की दिशा में निर्देशित किया जा सके। चौथा, जे एस मैसी के अनुसार वित्तीय प्रबंध एक व्यवसाय की वह संचालनात्मक क्रिया है जो कुशल संचालन के लिए आवश्यक वित्त को प्राप्त करने तथा उसका प्रभावशाली प्रयोग करने के लिए उत्तरदायी होता है। अब हम लोग देखेंगे वित्तीय प्रबंध के कार्य। आजकल वित्तीय प्रबंध के महत्वपूर्ण कार्यों को दो वर्गों में रखा जाता है। पहला प्रशासकीय या निर्णयात्मक कार्य और दूसरा नीतिक अथवा दैनिक कार्य। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं प्रशासकीय या निर्णयात्मक कार्य। अप्रशासकीय अथवा निर्णयात्मक कार्य, जैसे अन्यत्र बताया गया है कि वित्तीय प्रबंध की आधुनिक विचारधारा के अनुसार वित्त कार्य में तीन प्रकार के निर्णय, अर्थ प्रबंधन, विनियोग व लाभांश किए जाते हैं। वित्तीय आवश्यकताओं का यथासंभव सही पूर्वानुमान लगाकर उनकी पूर्ति के लिए स्रोतों की व्यवस्था करना, विनियोक्ताओं द्वारा प्रदत्त फंड का अधिकतम ढंग से उपयोग करना, व्यवसाय के स्वामियों की इक्विटी के मूल्य में वृद्धि करना वित्तीय प्रबंध का उद्देश्य होता है, जिसकी पूर्ति के लिए निम्न कार्य करने पड़ते हैं। पहला, वित्तीय पूर्वानुमान। वित्तीय नियोजन की आधारशिला वित्तीय पूर्वानुमान है और वित्तीय पूर्वानुमान लगाना वित्तीय प्रबंध का पहला कार्य होता है। नई व्यावसायिक संस्था के संबंध में इस प्रकार का पूर्वानुमान प्रवर्तकों द्वारा लगाया जाता है, परंतु एक चालू व्यावसायिक संस्था में प्रत्येक परियोजना के संबंध में वित्तीय आवश्यकताओं का पूर्वानुमान वित्तीय अधिकारियों द्वारा ही लगाया जाता है। दूसरा, वित्तीय नियोजन। वित्तीय पूर्वानुमानों के लगाने के बाद वित्तीय नियोजन किया जाता है। वित्तीय नियोजन के अंतर्गत तीन प्रकार की उपक्रियाएँ की जाती है। पहला, वित्तीय उद्देश्यों का निर्धारण। दूसरा, वित्तीय नीतियों का निर्माण। तीसरा, वित्तीय कार्यों विधियों का विकास। इन सभी के संबंध में अल्पकालीन व दीर्घकालीन दोनों प्रकार की योजनाएँ तैयार की जाती है। तीसरा वित्तीय कार्य अर्थ प्रबंधन निर्णय। वित्तीय प्रबंध का अगला महत्वपूर्ण कार्य अर्थ प्रबंध संबंधी वित्त निर्णय का होता है। इसके अंतर्गत वित्तीय स्रोतों का निश्चय करना, उनकी तुलनात्मक लागतों का अध्ययन करना, संस्था के अंशधारियों की इक्विटी पर पड़ने वाले प्रभाव की जाँच करना आदि शामिल होता है। चौथा, वित्तीय समझौता। वित्तीय प्रबंध का यह कार्य भी होता है कि जिन वित्तीय स्रोतों से पूंजी उगाहना हो उनसे संपर्क साधे और उनसे बातचीत करके या अन्य व्यक्ति विधि से अनुबंध को अंतिम रूप दे। इस प्रक्रिया में अनेक प्रकार के वैधानिक नियमों एवं मान्यताओं को कार्यरूप में बदलना पड़ता है। विशिष्ट वित्तीय संस्थाओं, बैंक तथा अभिगोपक आदि से बातचीत करनी पड़ती है और अंतिम रूप में अनुबंध को शकल देने का काम करना पड़ता है। पांचवा, विनियोग निर्णयन। इस कार्य के अंतर्गत प्राप्त फंड का विभिन्न संपत्तियों में विनियोग करने संबंधी में विनियोग का मात्रा निर्धारित करना वित्तीय प्रबंधक का कार्य होता है। इसके लिए वित्तीय प्रबंधक को समुचित निर्णय लेना पड़ता है। साथ ही स्थायी संपत्तियों पर ह्रास की व्यवस्था करना, उनके प्रतिस्थापन के लिए व्यवस्था करना तथा विभिन्न चल संपत्तियों में विनियोग का अनुकूलतम स्तर निर्धारित करना भी इसी कार्य में शामिल होता है। छठा, आय का प्रबंध करना। वित्तीय प्रबंध का यह कार्य भी महत्वपूर्ण होता है। आय के प्रबंध के अंतर्गत आय की सही ढंग से मापन करना, आय का सही अनुपात में विवरण करना तथा यथोचित लाभांश नीति का पालन करना भी शामिल होता है। आठवां, रोकड़ बहाव का प्रबंध करना। व्यवसायिक संस्था में समुचित रोकड़ बहाव, अंतर्बहाव एवं बहिर्बहाव उसी भांति आवश्यक होता है जैसा स्वस्थ शरीर के लिए शुद्ध रक्त की संचालन। वित्तीय प्रबंध का यह आवश्यक कार्य होता है कि वह रोकड़ बहाव के संबंध में उचित नीति का पालन करे और रोकड़ अधिक्य, रोकड़ कमी की स्थितियों का भी सही ढंग से प्रबंध कर सके। आठवां, वित्तीय निष्पादन का मूल्यांकन। वित्तीय प्रबंध का यह भी कार्य होता है कि एक निश्चित अवधि के बाद व्यावसायिक संस्था के लिए वित्तीय निष्पादन का विश्लेषण व मूल्यांकन किया जाए और उसके परिणामों से उच्च प्रबंध को अवगत कराया जाए। इस प्रकार के वित्तीय विश्लेषण व मूल्यांकन हेतु अनेक प्रकार के उपकरण एवं तकनीकियाँ प्रयोग में लाई जा सकती है। नौवां, पूंजी की उत्पादकता बढ़ाने के लिए प्रयत्न करना। वित्तीय प्रबंध का यह भी कर्तव्य है कि विनियोग के नए नए अवसरों की खोज करके पूंजी की उत्पादकता बढ़ाने का प्रयत्न करे। दसवां, उच्च प्रबंध को सलाह देना। जब कभी भी उच्च प्रबंध के समक्ष कोई वित्तीय समस्या उत्पन्न हो तो उसके सर्वोत्तम निराकरण हेतु सलाह देना भी वित्तीय प्रबंध का कार्य होता है। प्रत्येक समस्या का सही निदान, समस्या के समाधान हेतु वैकल्पिक उपायों एवं उनमें से सर्वोत्तम विकल्प का चुनाव आदि के संबंध में वित्तीय प्रबंध उचित राय दे सकता है। अब हम लोग देखेंगे नित्य या दैनिक कार्य। इस श्रेणी के अंतर्गत उन कार्यों को शामिल किया जाता है जो प्रायः प्रतिदिन निम्न स्तरीय कर्मचारियों द्वारा किए जाते हैं। इन कार्यों की अपनी अलग महत्ता होती है क्योंकि इन कार्यों की सहायता से ही उच्च अधिकारी वित्तीय निर्णयों को लेते हैं। सामान्यतः निम्न कार्यों को इस वर्ग में शामिल करते हैं। पहला, अभिलेख करना। दूसरा, विभिन्न वित्तीय विवरणों को तैयार करना। तीसरा, रोकड़ शेष की व्यवस्था करना। चौथा, उधार का प्रबंध करना। पांचवा, महत्वपूर्ण विभिन्न वित्तीय प्रलेखों को सुरक्षित रखना। आज के लिए इतना ही। उम्मीद है ये क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। ऐसे ही महत्वपूर्ण प्रश्नों के उत्तर पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।